ITTEHAD NEWS को देखने से पहले सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, लाइक कीजिए और बेल आइकॉन पर क्लिक कीजिएगा।
अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ITTEHAD NEWS में आप सभी का खैर मकदम है। आज बेलगाम में फिर 36 अफ़रादों को किया डिस्चार्ज। आज कोई भी पॉजिटिव मरीज नहीं पाया गया। लॉकडाउन को सतारा मई तक बढ़ाने का फैसला भी लिया गया, जिसकी मुखालिफत कांग्रेस सदर राहुल गाँधी ने करते हुए कहा कि बिना किसी प्लानिंग के इस लॉकडाउन को अवाम पर थोपा गया। खैर, बेलगाम में आज फिर नेगेटिव मरीजों को डिस्चार्ज किया गया। तिलकवाड़ी और खड़े बाजार के लॉजेस में रखे तकरीबन 40 के करीब नेगेटिव रिपोर्ट हासिल हुए लोगों को डिस्चार्ज किया गया, जिसमें ज़्यादातर हिरे बागेवाड़ी से हैं। दीगर अफरादों में देसूर, गांधीनगर और बेलगाम के दीगर इलाकों से है। आज कोई कोई भी पॉजिटिव मरीज नहीं पाया गया, जिससे इत्मीनान की इत्तला कह सकते हैं। कल से पान की दुकानें भी खुलेंगी, ग्रीन जोन में बसेस भी चलेंगी। बहरहाल बेलगाम रेड जोन में होने की वजह से यहाँ पूरी तरह से छूट नहीं दी जाएगी और बसेस भी बंद रहेंगी। फैक्ट्रियों को जाने वाले मजदूरों, कामगारों को किसी पास की भी ज़रूरत नहीं होगी। स्कूल कॉलेजेस दफ्तर बंद होंगे, अस्पताल में ओपीडी शुरू रहेगी। वजीर आला येडियुरप्पा ने कहा कि दिगर रियासतों में जाने वाले एक तरफा किराया अदा करते हुए चले। महाराष्ट्र की सरहद बंद होगी, दूसरे जिले या रियासत से आने वालों को क्वारंटाइन में रखने की भी बात वजीर आला येडियुरप्पा ने कही। शराबियों के लिए इत्मीनान की खबर है, सिर्फ रियासत कर्नाटक में शराब ना मिलने से 200 से करीब लोगों के मरने की खबर हासिल है। लिहाजा कल से इन्हें खोल दिया जाएगा, इबादत गाहें बंद होंगी पर शराब खाने खोल दिए जाएंगे, ऐसा फैसला हुकूमत की जानिब से लिया गया। कल से फैक्ट्रियां शुरू होंगी। बेलगाम के साथ दीगर खबरों की तरफ भी रुख करते हैं। आइए दीगर खबरों की तरफ भी रुख करते हैं। अमेरिका ने मोदी भारतीय सिफारत खाना सदर हिंद कोविंद को अनफॉलो करने की ये वजह बताई जा रही है। अकलियतों पर हमले की खुली छूट से खफा है ट्रंप। अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप और व्हाइट हाउस ने भारत के वजीर आजम नरेंद्र मोदी को अनफॉलो कर दिया, जिसके बाद भारत में भी इस मुद्दे पर बहस छिड़ चुकी है। कुछ ही दिन पहले व्हाइट हाउस ने अमेरिका में भारतीय सिफारत खाना सदर रामनाथ कोविंद, वजीर आजम मोदी और कुछ दिगर को ट्विटर पर फॉलो करना शुरू किया था और व्हाइट हाउस की ओर से फॉलो किए जाने वाले अकाउंट्स की तादाद कुल 19 हो गई थी, पर बिला किसी वजह से व्हाइट हाउस, डोनाल्ड ट्रंप और अमेरिकी सदर के ऑफिशियल ट्विटर, ट्विटर अकाउंट ने भारत के वजीर आजम और दिगर सभी अकाउंट्स को अनफॉलो कर दिया है, जिसके बाद व्हाइट हाउस के जरिए फॉलो किए जाने वाले अकाउंट्स की तादाद अब ते, तेरह रह गई थी। एंटी मलेरिया दवा हाइड्रोक्सीक्लोरोक्वीन के मुद्दे पर ट्रंप की भारत को धमकी के बाद भारत की ओर से अमेरिका के लिए इस दवा की बरामद फिर शुरू किए जाने पर व्हाइट हाउस ने खुश होकर मोदी सहित कुछ हस्तियों को ट्विटर पर फॉलो करना शुरू कर दिया था। मोदी को अनफॉलो किए जाने पर कांग्रेस पार्टी के नेता राहुल गांधी ने सरकार पर जोर दिया कि भारतीय वजारत खाना इस मुद्दे को अमेरिका के सामने उठाए। व्हाइट हाउस की ओर से इस बारे में कोई सफाई तो नहीं दी गई, लेकिन उम्मीद है कि यह कदम American Commission for International Religion Freedom की रिपोर्ट आम होने के बाद उठाया गया हो। हाल ही में कमीशन ने अपनी रिपोर्ट में कहा है कि मजहबी आज़ादी में भारत का मियार सबसे गिरा हुआ है, खतरनाक हद तक बिगड़ा हुआ है। दुनिया के सबसे बड़े जमहूरी कहलाने वाले भारत की हालत निहायत शर्मनाक है। कमीशन ने कहा है कि हम नॉन स्टेट उसूलों की ओर से अकलियतों के खिलाफ तशद्दुद के लिए खुली छूट देख रहे हैं। भारत में मजहबी आज़ादी को मुकम्मल पामाल किया जा रहा है, ऐसा भी इनका कहना है। जब से कोरोना महामारी यानी कि आलमी वबा आई है, मुख्तलिफ किस्से सुनने को मिल रहे हैं, कहानी कहानियाँ सुनने को मिल रहे हैं, वाक़यात सुनने को मिल रहे हैं, दिल दहला देने वाले वाक़ये भी सामने आ रहे हैं। कोरोना को लेकर एक कहानी जो सामने आई है, वाकई वो दिल दहला देने वाली है। वो कीनिया की है, जो अपने बच्चों को खाना नहीं दे सकती, जो माँ अपने आठ बच्चों को खाना नहीं दे सकती थी और वो सिर्फ तसल्ली के लिए, बच्चों के तसल्ली को के लिए रात भर पत्थर उबालती रही ताकि बच्चे ये समझे कि खाना उबल रहा है और इसी के इंतज़ार में वो सो जाए। कोरोना संकट यानी कि कोरोना महामारी ने कीनिया में एक एक खातून को इतना गरीब बना दिया था कि उन्हें अपने बच्चों को बहलाने के लिए पत्थर पकाने का नाटक ड्रामा करना पड़ रहा था। आठ बच्चों की इस माँ का नाम पेनिना बहती किस किसानों है। पेनिना अनपढ़ है और विधवा है और वो लोगों के कपड़े धोकर अपना और अपने बच्चों का पेट पालती है। लेकिन कोरोना आलमी वबा फैलने के बाद उनका काम पूरी तरह से ठप हो गया। पेनिना के लिए गरीबी और मुश्किलें इतनी बढ़ गई कि उन्हें अपने बच्चों को खिलाने के लिए खाना तक नहीं रहा, इसलिए उन्होंने अपने बच्चों को बहलाने के लिए पत्थर उबालना शुरू कर दिया। पेनिना ने सोचा कि उन्हें कुछ पकाते देख बच्चे खाने का इंतजार में सो जाएंगे। इनकी एक पड़ोसन प्रिस्का मोमानी ने इस पूरे वाकये का वीडियो बना लिया और मीडिया को इस बारे में बता दिया। वो बच्चों की आवाज़ सुनकर, रोते हुए बच्चों की, बिलखते हुए बच्चों की आवाज़ सुनकर वहां पहुंची तो उसने ये तमाम वाकया देखा और उन्हें किस परेशानी में देखा तो उसको उन्होंने अपने कैमरे में कैद कर लिया। पेनिना की कहानी सुनकर लोगों ने उनके लिए पैसा इकट्ठा किया और उन्हें पूरे कीनिया से फोन आने लगे। उन्होंने कीनिया के एनटीवी को दिए इंटरव्यू में बताया कि लोगों ने उन्हें मोबाइल ऐप के जरिए पैसे भेजे। एक पड़ोसी ने उनका बैंक अकाउंट खोला है जिससे उन्हें पैसे मिल रहे थे। कीनिया के रेड क्रॉस ने भी उनकी मदद, काफ़ी मदद की। पेनिना कहती है कि उन्हें अंदाज़ा नहीं था कि कीनिया के लोग इतने दरिया दिल हैं। वो इन सबको एक एक मौजूदा मानती हैं। उन्होंने कीनिया की एक वेबसाइट को भी दिए इंटरव्यू में कहा कि मेरे बच्चों को पता चल गया था कि मैं पकाने के लिए पत्थर उबाल रही हूँ और ये एक महज एक नाटक है। फिर उन्हें बहलाने की कोशिश कर रही हूँ, लेकिन मेरे पास दूसरा कोई और दिगर चारा भी नहीं था पेनिना ने पेनिना कीनिया के मोम्बासा शहर में दो कमरों के मकान में रहती है उनके घर में न तो बिजली आती है और न न ही पानी कीनिया में कोरोना बीमारी के तहत तीन सौ पचानवे मामले सामने आए हैं और 19 लोगों की अब तक मौत हो चुकी है इस वाक़े ने वाकई पूरी दुनिया में दिल दहला देने वाला वाक़या इसको करार दिया है और लोगों के लिए ये कोरोना के अंदर इस तरह के और कितने वाक़े होंगे जो लोगों के सामने नहीं आते बहरहाल हम सबको भी अपने अतराफ़ में देखना होगा भारत में भी कई ऐसे जगह हैं बेलगाम शहर के अंदर भी कई ऐसे जगह हैं जहां हम तक नहीं पहुंच पाते और गरीब जो है वहां पर सिसक सिसक कर दम तोड़ता रहता है कहीं ऐसा ना हो कि रमज़ान जैसे मुबारक महीने में हमारे पड़ोसी हमसे भू हमारे करीब ही भूखे रहते हों और हम उनकी मदद ना कर सके और कल क़यामत के रोज़ हमारा गिरेबान ना थाम ले इसका हम ख्याल करते रहे घर में रहिए महफूज रहिए ITTEHAD NEWS देखने के लिए शुक्रिया अल्लाह हाफिज़।